HELLO EVERYONE, mai Ankita Singh आज आपका अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। आप सभी जानते हैं कि आंवला खाने से कितने सारे फायदे हैं, जैसे कि इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करता है, इसमें विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट गन पाउडर पाया जाता है और सबसे बड़ी बात कि हमारे बालों को झड़ने से रोकता है और सारी बीमारियों को दूर करता है। तो हम आज इस रेसिपी में बनाने वाले हैं आंवला का बर्फी। बहुत ही परफेक्ट बनाएंगे और टेस्टी बनाएंगे, जिससे कि आप खा के तंदुरुस्त रहें और स्वस्थ रहें। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम आंवलों को अपने पेड़ों से तोड़ लेते हैं। तो ये हमने पंद्रह आंवलों को तोड़ लिया है और वज़न की बात करूं तो ये half kg के करीब होगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि आप टिप्स और ट्रिक्स ज़रूर फॉलो कीजिएगा, तभी आपके बर्फ़ी परफेक्ट बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इन आंवलों को हम अच्छे से धुल लेंगे ताकि इसमें जो भी गंदगी है वो निकल जाए और बर्फ़ी अच्छे से बने। तो सारे पानी को हम निकाल देंगे और फिर एक पतीला या कढ़ाई या कुकर ले लीजिए, उसमें हम इसको बॉयल करेंगे। कुकर में अगर आप बॉयल कर रहे हैं तो तीन से चार सीटी लगवाइएगा और पतीले में हम बॉयल कर रहे हैं तो चलिए बताते हैं आपको कितने टाइम लगेंगे। तो हमने यहाँ पर कढ़ाई ले लिया है और इसमें डाल देंगे ये आंवले। आंवले डालने के बाद हम यहाँ पर डाल देंगे पानी। आंवले और पानी को हमने यहाँ पे डाल दिया है और फ्लेम रखेंगे हम यहाँ पर मीडियम। आपको फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखना है ताकि ये हमारा ओवर कुक ना हो और अच्छे से कुक हो जाए। तो मैं अब यहाँ पर इसको कवर कर दूंगी दस से बारह मिनट के लिए। दस से बारह मिनट के लिए अच्छे से कुक हो जाता है, ना तो ओवर कुक होता है ना बहुत ज़्यादा कच्चा रह जाता है। तो चलिए दस से बारह मिनट के बाद मिलते हैं। ठीक बारह मिनट बाद हम देखते हैं कि हमारा आंवला कुक हुआ है या नहीं। तो ये आप देख सकते हैं बारह मिनट बाद आंवले अच्छे से कुक हो गए हैं। कुक करने का फ़ायदा ये होता है कि जब भी हम बर्फ़ी खाते हैं ना, वो कच्चा नहीं रहता है और नुकसान नहीं करता है। तो गैस को कर देते हैं ऑफ और इसको ठंडा होने देते हैं। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम कुछ चीज़ें तैयार कर लेते हैं बर्फ़ी के लिए। यहाँ पर हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काजू ले लिया है थोड़े से, और छोटे कटोरी में मैंने घी लिया है, ये देसी घी है, आप यहाँ पर कम ज़्यादा ले सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर लिया है। इलायची पाउडर फ्रेश है, फ्रेश का मज़ा ही अलग होता है। तो ये पाँच से दस मिनट के लिए हम ठंडा कर लेंगे। और ये कुक होने के सबसे बड़े फ़ायदे ये देखिए कितने अलग हो गए हैं, मतलब ये अच्छे से कुक हो गए हैं। इससे आप चेक कर सकते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको कितने मिनट बॉयल करना है कितने मिनट नहीं, तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि ये जो आंवले हैं ये एकदम अलग हो जाते हैं। तो आपको देखिए इस तरीके से अलग कर लेना है और अलग करने के बाद पीस लेना है। आपको एकदम पेस्ट तैयार करना है, इसमें कोई भी दरदरापन नहीं रहना चाहिए।
तो हमने यहाँ पर ये फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। इसको पीसते वक्त मैंने यहाँ पे दो से तीन चम्मच पानी ऐड किए थे। अब आप कहेंगे कि आंवले में अगर पानी डाल देंगे और इसको साल भर के लिए रखना है तो ये ख़राब भी हो सकते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि हम इसको भूनेंगे और फिर इसकी बर्फ़ी बनाएंगे, तो ये कोई ख़राब होने वाले नहीं है। तो चलिए अब बर्फ़ी बनाने के प्रोसेस में चलते हैं।
कढ़ाई गरम हो चुका है तो अब हम यहाँ पर पिसे हुए आंवले के पेस्ट को डाल देंगे और फ्लेम को कर देंगे लो। अब आपको यहाँ पर कंटिन्यू चलाते रहना है कम से कम चार से पाँच मिनट के लिए। आप यहाँ पर फ्लेम को हाई नहीं कीजिएगा, लो फ्लेम पे ही भुनिएगा। जब पाँच मिनट हो जाएगा तो आप यहाँ पर एक चम्मच घी डाल दीजिए। मैंने घी शुरू में नहीं डाला था, पहले मैंने आंवलों को अच्छे से भून लिया है, फिर घी डाला ताकि आलू में कोई कच्चापन ना रह जाए और वो हमें नुकसान ना करे। तो कंटिन्यू आपको इस तरीके से चलाते रहना है और कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए भुनना है। भुनने के बाद जितना आपने आंवला लिया है और उतना ही चीनी लेंगे। चीनी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कम करेंगे तो वो खट्टा लगेगा, कसेलापन लगेगा और अगर ज़्यादा करेंगे तो वो ज़्यादा मीठा हो जाएगा। जैसे जैसे चीनी मेल्ट होगा ना, ये जेली फॉर्म में आने लगेगा और टेक्सचर एकदम स्मूथ, देखिए इस तरीके से। तो मैंने यहाँ पर चीनी डालने के बाद पाँच मिनट तक चलाया है लगातार और फिर मैं अब यहाँ पर डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर। ये फ्रेश पाउडर है, आप फ्रेश पाउडर ही यूज़ कीजिएगा। फिर दस मिनट चलाने के बाद आप यहाँ पर काजू के टुकड़ों को डाल देंगे। एक बार जब मेरे पापा आंवला का बर्फ़ी लेकर आए थे ना घर पे, तो जब मैंने खाया था तो उसमें काजू का टुकड़ा डाला हुआ था। खाने में इतना अच्छा लग रहा था, मतलब जो एक छोटे-छोटे फ्लेवर आ रहे थे ना मुंह में, गजब मज़ा आ गया था खा के। तो इस तरीके से आप लगातार चलाते रहेंगे और मुझे हो चुका है 45 से 50 मिनट इसे भूनते हुए। अब आपको चेक कैसे करना है, आप थोड़े से पानी में इस टेक्सचर को डाल दीजिए और आधे मिनट के लिए ठंडा होने दीजिए। फिर जब आप इसको अपने हाथों में लेंगे ना, अगर ये जब गोला बनने लग जाए तो यानी ये बर्फ़ी सेट होने के लिए तैयार है। और आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है ना, आपको यहाँ पर लोहे की कढ़ाई लेना है और ना कोई एल्युमिनियम की यानी जस्ता की, क्योंकि अगर आप उसमें बनाएंगे तो ये जो आंवले हैं वो काले पड़ जाएंगे। अगर आपको सफ़ेद बर्फ़ी चाहिए तो आप नॉन स्टिक के कढ़ाई में बनाइएगा। और सबसे बड़ी बात आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इसको लगातार चलाते रहना है। अब आप कहेंगे कि अब तो गैस आपने ऑफ़ कर दिया है फिर भी इसको चला रहे हैं। हाँ, बर्फ़ी सेट करने के लिए आपको इसे थोड़ा ठंडा करना पड़ता है, जिसे कि आपको लगातार चलाते रहना है। अगर आप नहीं चलाएंगे तो ये चिपकू सा हो जाएगा और सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तो मैंने यहाँ पर थाली ले लिया है, पहले से घी ग्रीस कर लिया था मैंने। अब आप इस टेक्सचर को डाल दीजिए और फिर फैला लीजिए। ध्यान रखिएगा कि ये बहुत गर्म है तो आप आराम से इसको सेट कर लीजिएगा। इस तरीके से फैला दीजिए और आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए।
तो फाइनली आप देख सकते हैं कि ये हमारी बर्फ़ी कितने परफेक्ट तरीके से सेट हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल भी हाथ में नहीं लग रहे हैं और आप अगर इस तरह से उखाड़ेंगे तो ये उखड़ जा रहा है।
मतलब ये बर्फ़ी एकदम परफेक्ट तरीके से सेट हो चुका है, एकदम जेली फॉर्म में बना है, खाएंगे तो एकदम मुंह में घुल जाएगा। तो चलिए अब हम इसको कट कर लेते हैं सिंपल तरीके से। अगर आप चाहें तो इसको डायमंड शेप में या किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल तरीके से ही कट करूँगी।
आधे घंटे बाद मैं इस बर्फ़ी को कट कर रही हूँ स्क्वायर शेप में। आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। और ये देखिए बर्फ़ी कितनी सॉफ्ट बनी है, आप देख रहे हैं ना कितने आराम से ये टूट रहा है। अगर आपके घर में कोई बुज़ुर्ग हैं तो आप उनको ये आराम से खिला सकते हैं और ये एकदम हेल्दी है सेहत के लिए, तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए।
तो आप इस बर्फ़ी को देखकर कह नहीं सकते हैं कि आपने इसको घर पे बनाया है। तो आप भी अपने घर में इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। खाने में बहुत ही टेस्टी है, एकदम जेली फॉर्म है। आप चाहें तो इसको घर पे आराम से बना सकते हैं और सबको खिला सकते हैं और इसको आप साल भर के लिए भी रख सकते हैं। इसमें कोई खराबी वाली चीज़ नहीं है। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको शीशा वाले जार में रखना है, एयर टाइट कंटेनर में, तभी आपके ये बर्फ़ी रहेंगे। नहीं अगर आप प्लास्टिक के बॉटल में या डिब्बे में रखेंगे तो ये ख़राब होने के चांस ज़्यादा है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। मैं आपके लिए ऐसे ही आगे आंवलों की रेसिपी और भी बहुत सारे रेसिपी लेकर आऊँगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ बने रहिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.